हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि प्रतिशत के प्रश्नों को हल कैसे किया जाता है। तो देख सकते हैं यहाँ पर एक प्रश्न है, चार रुपए का अठारह प्रतिशत कितना होगा। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है चार रुपए। तो सबसे पहले आपको चार रुपए को पैसा के रूप में बदल लेना है। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि एक रुपए में कितना पैसा होता है। तो एक रुपए में होता है सौ पैसा। तो आपको यहाँ पर लिखना है एक रुपये बराबर सौ पैसा। अब देखिए यहाँ पर चार रुपये है, तो आपको चार रुपये को पैसा में बदलने के लिए आपको चार में सौ से गुना कर देना है। यानी चार में सौ से गुना करें तो यह हो जाएगा चार सौ, और यह जो होगा वह होगा पैसा। यानी चार रुपये को पैसा में बदलने पर कितना होगा, वह होगा चार सौ पैसा। अब देखिए आपको इसको प्रतिशत में बदलना है। पूछा जा रहा है कि चार रुपये का अठारह प्रतिशत कितना होगा। तो आपको चार रुपये के स्थान पर यहाँ पर आपको लिख देना है चार सौ को, ठीक है। और का का मतलब होता है गुना, यहाँ पर हो जाएगा गुना का चिन्ह। यहाँ पर देखिए अठारह प्रतिशत है तो आपको अठारह को लिखना है। और जब भी प्रतिशत का चिन्ह हटता है तो इसके बट्टा के नीचे सौ लिखा जाता है। यह दो जीरो से यह दो जीरो कट जाएगा। अब जो भी संख्या ऊपर में आया है इसका आपको गुना करना है, यानी चार गुना अठारह करें तो यह हो जाएगा बहत्तर। यह जो होगा यह होगा पैसा के रूप में, यानी आपको लिखना है बहत्तर पैसा। अगर चार रुपये का अठारह प्रतिशत निकाले तो वह होगा बहत्तर पैसा। तो चलिए हम लोग एक प्रश्न को और हल करते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर दूसरा प्रश्न है, दो केजी का तीस प्रतिशत कितना होगा। यहाँ पर देखिए दो केजी है तो आपको इसको ग्राम के रूप में चेंज कर लेना है। तो आपको सबसे पहले लिखना है एक केजी बराबर कितना ग्राम होता है। एक केजी में होता है एक हज़ार ग्राम। तो यहाँ पर दो केजी है तो आपको दो से एक हज़ार में गुना कर देना है, यानी यह हो जाएगा दो हज़ार ग्राम। अब यह जो दो हज़ार ग्राम आया है इसका आपको तीस प्रतिशत निकालना है। तो आपको लिखना है सबसे पहले दो हज़ार को। यहाँ पर देखिए का है, का का मतलब होता है गुना, और यहाँ पर तीस प्रतिशत है ना, तो आपको तीस को लिख देना है। और जब प्रतिशत का चिन्ह हटता है तो इसके बट्टा में सौ लिखा जाएगा। यह दो जीरो से यह दो जीरो कट जाएगा। अब आपको बीस से तीस में गुना कर देना है। दो से गुना तीन में करें तो यह हो जाएगा छः, देखिए इसमें भी एक जीरो है और इसमें भी एक जीरो, यानी यहाँ पर हो जाएगा दो जीरो। और यह देखिए ग्राम के रूप में था तो यह जो आंसर आएगा वह ग्राम के रूप में होगा, यानी दो के जी का तीस प्रतिशत निकालें तो वह आएगा छः सौ ग्राम। तो चलिए हम लोग एक प्रश्न को और हल करते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर तीसरा प्रश्न है, एक वर्ष का पच्चीस प्रतिशत कितना होगा। यहाँ पर देखिए एक वर्ष के रूप में है तो इसको आपको महीना के रूप में बदल लेना है, यानी एक वर्ष में कितना महीना होता है, एक वर्ष में होता है बारह महीना। तो सबसे पहले आपको इस तरह से लिख लेना है। यहाँ पर देखिए बारह है तो आपको बारह को लिखना है, और यहाँ पर देखिए का है, का का मतलब होता है गुना, और यहाँ पर देखिए पच्चीस प्रतिशत है ना, तो आपको पच्चीस को लिखना है। और जब प्रतिशत का चिन्ह हटता है तो इसके बट्टा में सौ लिखा जाएगा। पच्चीस से सौ को काटें तो यह कट जाएगा चार बार में और यह कट जाएगा एक बार में। अब आपको चार से बारह को काटना है, यह कट जाएगा तीन बार में। तीन से एक में गुना करें तो यह होगा तीन। और यह देखिए महीना के रूप में था तो यह जो आंसर आएगा वह आएगा महीना के रूप में। तो आप लोग इस प्रश्न को भी अच्छे तरह से समझ गए होंगे। तो चलिए हम लोग एक प्रश्न को और हल करते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर चौथा प्रश्न है, पाँच सौ का सत्तर प्रतिशत कितना होगा। तो इसमें आपको बदलना नहीं है, यहाँ पर पाँच सौ है ना, तो आपको पाँच सौ को लिख देना है। और यहाँ पर देखिए का है तो का का मतलब हो जाएगा गुना, और सत्तर प्रतिशत है तो आप सत्तर, और जब प्रतिशत का चिन्ह हटता है तो इसके बट्टा में सौ लिख सकते हैं। अब आपको संख्याओं को काटना है, यह दो जीरो से यह दो जीरो कट जाएगा। अब आपको संख्याओं का गुना कर देना है, यानी पाँच से सात में गुना करें तो यह हो जाएगा पैंतीस। इसके अंत में जीरो है तो इसके अंत में एक जीरो लग जाएगा, यानी इस प्रश्न को हल करें तो इसका आंसर साढ़े तीन सौ आएगा। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि इस तरह का जो प्रतिशत का प्रश्न होता है इसको हल कैसे किया जाता है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को कर लीजिएगा प्रेस। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।